सब्सक्राइब आपको बताऊंगी प्लीट बनाते हुए बिना किसी के मदद से कैसे अच्छे से हम साड़ी पहन सकते हैं कुछ टीफ और ट्रिक के साथ चले वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले आप अपनी पेटिकोट का अपनी हाइट के हिसाब से अर्जिस्ट कर लीजिए मैं यहाँ ट्राडिशनल पेटिकोट यूज गया हूँ उसके बाद आप अपनी साड़ी का end तक जाएए और बाकी साड़ी को left side पे छोड़ दीजिए जैसे मैंने दिखा रहे हूँ टकिंग स्टार्ट कीजिए अप पीछले साड़ी से ज्यादा साड़ी मत रखेगा इस से करने से क्या होगा आप मोटा लग सकते हैं पीछे साड़ी से अच्छे से टक करते हुए आगे तरफ आएए अब आप साड़ी के पहले इन तक आ जाएए और एक सिंपल सा क्याजवाल प्लेट्स बनाएए और इसे अपनी पीछे की और से लेते हुए आप अपनी सोल्डर पे रखना है और हमें यहां आपको बता देती हूँ यह कोई मतलब सेट का प्लेट्स हम नहीं बना रहे हैं यह नॉर्मल क्याजवाल प् लिजे आपको कितना लंबा बलू जाए नाओ आप इसकी लास्ट प्लेट्स से अपनी बड़ साधी की बड़ निकालते हुए ऐसे ही ने की और ले आए इसे क्या होगा आपकी बड़ अच्छे से दिखेगी और यह बेरी अट्राक्टिव भी लगेगी तो इसके लिए आप यह प्लेट्स अपनी हातों से बना सकते हैं अगर आपको अच्छे से बनाना आता है तो बहुत ही सही नहीं तो आप पहला वाला थोड़ा बड़ा कीजिए और उसकी बाद की हर एक प्लेट एक ही साइज में होना चाहिए अगर नहीं भी हो रहा है तो कोई बात नहीं आप आपको जरूरत पढ़ी तो आप हर एक ट्राइख कीजिए और अपनी हाइट को देख करते हुए इसे अच्छे से एक ही सेट में बना लीजिए और मैं जैसे कर रही हूं ऐसे ही समेट लीजिए और उसके बाद अगर आप हील पहनना चाहते हैं तो साही पहनने से पहले हील इसे आपकी हाइट मेजरमेंट में कुछ भी प्रोब्लम नहीं होगा अब आप अपनी हाइट को देखते हुए इसे टक कीजिए और अगर आपको जरूरत पड़ी तो आप हर एक प्लीट को एक ही जगा पे समीट लीजिए मैं आपको दिखा रही हूं वैसे ही समीट लेने के बाद नीचे की और से छोटी से सेप्टेपीन के हेल्फ से इसे सिक्यर कर लीजिए और अब आप ध्यान दीजिए यह प्लीट को लगता है प्लीट बनाना बड़ा ही डेंजिरियस काम है नहीं यह बहुत आसान है बस करने वाले के उपर डिपेंट करता है यह देखिए आप इसे पकड़के अपनी सोल्डर पर रख लीजिए पहले आप अपनी वही सोल्डर वाली जो अहां भी आप इससे पीन को सिक्यर करना चाहते है अच्छे सिक्यर कर लीजिए उसके बाद सामने वाली वडर्स को बनाना है आपको पहले लोग क्या करते है सामने वाले वडर्स क बनाते हैं और इसको सिक्वेर करना भूल जाते हैं इससे आप जो प्लेट्स इतने ही बहनत से बनाई होते हैं वो खराफ हो जाता है पहले सप्टे पिंच लगाना है उसके बाद प्लेट्स को बनाना है अब आप देखें मैं उपर एक जाकेट पहल ली थी क्योंकि मुझे पहनने के बाद कितने आसानी से पहनी हुई मैं और फोटोग्राफ्स आप देख लेजए तो इतना ही था आज की वीडियो मैं और भी साडी वाला वीडियो लेके आऊंगा थैंक्यू वीडियो आपको कैसा लगा कमेंड पर बताना मत भूलना और थैंक्स पर वाचिंग तिल दे एंड एसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू थैंक्यू सो मच अब से मैं इनाक्टिव नहीं रहूंगी मेरी चैनल पर हर टाइप का वीडिय ब्लॉगिंग भी आएगा और टेक्निकल्स जो होता है क्या होता है रिव्यूज होता है अन्बॉक्षिंग होता है वह भी आएगा सब कुछ आएगा सो डोंट फरगेट तो सब्सक्राइब और टाप दे नुटिफिकेशन अन थैंक्यू सो मच